Hello friends, welcome back to माँ के हाथ का स्वाद विद शालू चौधरी। और आज हम बनाएंगे shahi paneer, जो कि फेस्टिवल्स में काफ़ी बेनिफिशियल होगी आपके लिए बनाना। और घर पर अवेलेबल होने वाले इंग्रेडिएंट्स के साथ ही इसको बनाया गया है। साथ ही जो इसका क्रीमी टेक्सचर है वो बहुत टेस्टी है। आप देख सकते हैं कि कितना क्रीमी इसका टेक्सचर दिखाई दे रहा है तरीका। तो चलिए शुरू करते हैं ये डिलीशियस रेसिपी बनाना। shahi paneer बनाने के लिए हम लेंगे 250 ग्राम paneer. 250 ग्राम paneer को हम पीसेस में काट कर रख लेंगे और इसमें से थोड़ा सा paneer हम बचा कर रखेंगे, लगभग 50 ग्राम के करीब, और उसको हम कद्दूकस कर लेंगे। क्योंकि ये जो कद्दूकस किया हुआ paneer है ये हम इसकी तरी में डालेंगे, जिससे इसका जो टेस्ट और फ्लेवर है वो बिल्कुल हलवाई वाला या जो रेस्टोरेंट वाला paneer होता है उसी का आएगा। तो ये देखिए मैंने paneer काट भी लिया है और कद्दूकस भी कर लिया है। अब हम लेंगे एक कढ़ाई और उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल। उसमें हम डालेंगे थोड़े से खड़े मसाले, जिनमें मैंने डाला है दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, एक दालचीनी का पीस, तीन चार लौंग और तीन चार मैंने डाली है यहाँ पर काली मिर्च। साथ ही मैंने जावित्री के फूल की पत्तियाँ डाली है दो से तीन, और इसी के साथ मैंने डाला है आधा चम्मच जीरा। इसमें से अगर कोई खड़ा मसाला आपके पास अवेलेबल नहीं है तो कोई बात नहीं, जो अवेलेबल है वो आप इसमें डाल दीजिए। और जैसे ही हमारा जीरा चटकने लगता है तो मैंने यहाँ पर डाली है दो टमाटर की प्यूरी, जो कि मैंने पहले ही ग्राइंड करके रखी हुई थी। इसको हम अच्छे से चलाएंगे। साथ ही हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर देंगे और मैंने डाली है यहाँ पर हरी मिर्च लंबी काट के। अब हम यहाँ पर हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला और साथ ही लाल मिर्च, ये हम इसमें अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डाल देंगे और इनको अच्छे से पकने देंगे। क्योंकि ये मसाले तेल में टमाटर की प्यूरी के साथ ही अच्छे से पक जाएंगे तो जो हमारा paneer है उसमें इनका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा। अब जब तक हमारी टमाटर की प्यूरी तीन से चार मिनट तक धीमी धीमी आंच पर पकती है तब तक हम लेंगे काजू। काजू मैंने लिए है लगभग एक मुट्ठी यानी पचास ग्राम, और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर हम इनकी बना लेंगे एक अच्छी सी प्यूरी, जैसे कि हम मूंगफली की गिरी की बनाते हैं चटनी टाइप। तो मैंने प्यूरी बनाकर एक साइड रख ली है और अब हम देखते हैं कि हमारे टमाटर की प्यूरी भी ये अच्छे से भुन चुकी है। इसमें आप देख सकते हैं कि मसाले ने किस तरीके से तेल को छोड़ दिया है। तो यहाँ पर मैंने ली है एक छोटी कटोरी दही, जिसको मैंने पहले ही फेंट कर रखा था। दही अगर आप नहीं फेंटेंगे तो इसमें दही के पीसेस आएंगे, जिससे आपकी जो तरी है वो अच्छी नहीं बनेगी। तो दही आप पहले से ही फेंट लेना, तब इसमें डालना। और अब हम इसको चलाते रहेंगे जब तक कि इसमें हल्का सा उबाल ना आ जाए। जब ये बॉईल होने लगती है तो इसको हम ढककर रख देंगे तीन से चार मिनट के लिए दोबारा, और धीमी धीमी आंच पर इसको पकने देंगे। तीन से चार मिनट बाद जब हम देखते हैं तो ये देखिए हमारी जो तरी है वो कुछ इस तरह की होगी। पूरी जो तरी है उसने मसाला जो है उसने तेल छोड़ दिया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। और अब यहाँ पर जो हमने काजू पीस कर रखे थे मिक्सी में, वो काजू का पेस्ट भी मैंने यहाँ पर डाल दिया है इसमें। अब साथ ही हम इसमें करेंगे एक छोटी कटोरी दूध ऐड।
ध्यान रहे यहाँ पर दूध आप कच्चा भी डाल सकते हैं और बॉईल किया हुआ भी डाल सकते हैं, किसी भी तरह का दूध आप यहाँ पर डाल सकते हैं। बाकी मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया और जिस कटोरी से मैंने दूध डाला था उसी कटोरी से मैं यहाँ पर डाल दूँगी एक कटोरी पानी। ठीक है, अब हम इसको अच्छे से पकने देंगे। अब आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि अगर आपने नमक कम डाला है तो यहाँ पर आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए ताकि वो अच्छे से पक जाए तरी के साथ। और इसी में मैंने डाली है एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी काफ़ी डाइजेस्टिव होती है और इसकी खुशबू भी काफ़ी अच्छी होती है, तो बनने के बाद सब्जी में काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा और खुशबू भी आएगी। अब यहाँ पर इसमें हम ऐड करेंगे कद्दूकस किया हुआ paneer, जो कि हमने कद्दूकस करके पहले ही रख लिया था, वो हम इसमें यहाँ पर डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसको डालने से, जैसे कि मैंने पहले भी बताया था, उबलने के बाद इसके जो पीसेस आएंगे तरी में वो बिल्कुल इस तरह का टेस्ट आपको दिलाएंगे और लुक भी इस तरह का आएगा जैसे कि शादियों में paneer बनाया जाता है या फिर जो आप होटल में जाते हो वहाँ पे जो शाही पनीर खाते हो, सेम वही फ्लेवर इसमें आपको घर पर आएगा। तो आप देख सकते हैं कि paneer के पीसेस इसमें दिखाई दे रहे हैं। अब हम इसको उबलने देंगे और जब इसमें उबाल आ जाएगा, ये देखिए उबाल इसमें आने लगा है, तो अब हम इसको ढककर रख देंगे पाँच से सात मिनट के लिए धीमी धीमी आंच पर। पाँच से सात मिनट बाद आप देख सकते हैं कि तेल छोड़ दिया है हमारी तरी ने चारों तरफ और ये अच्छे से पक गई है। अब हमने जो paneer के पीसेस काटे थे वो हम इसमें डाल देंगे और हमें केवल दो मिनट के लिए ही इसको पकने देना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको आगे से ऐसी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस टाइम से मिल सके। और हाँ, अगर आपने ये रेसिपी घर पर ट्राई की है तो अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर शेयर करना और बताना कि आपका एक्सपीरियंस इस रेसिपी के साथ कैसा रहा है। तो ये देखिए रेसिपी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है शाही पनीर की। आप देख सकते हैं कि इसकी जो तरी है उसका जो टेक्सचर है वो कितना क्रीमी बनकर तैयार हुआ है, बिल्कुल होटल वाला लुक इसमें दिखाई दे रहा है। साथ ही जो शादियों में आप शाही पनीर खाते हैं वही लुक इसमें दिखाई दे रहा है। तो फ्रेंड्स, आप भी बनाइए इसको फेस्टिवल्स पर अपने घर में और एंजॉय कीजिए। मैं फिर से आऊँगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।